देश वास्यों ने मुझे दाईत्म दिया आज हद्री के बाद जन्मा हुआ मैं पहला व्यक्ति था जिसको लाल के लिए से देश वास्यों का गवरवगान करने का आउसर मिला था लेकिन मेरे दिल में जो भी आप लोगों से सीखा हूं कितना आप लोगों को जान पाया हूं मेरे देश वास्यों आपके सुख दुख को समझ पाया हूं जेश की आँसा आपे छाओं के भीतर वो कौन सी आत्मा बस्ती है उसको जीतना मैं समझ पाया हूं उसको लेकर के मैंने अपना पूरा कालखन जेश के उन लोगों को एमपावर करने में खपाया मेरे तलीत हो शोशीत हो पुडीत हो पंचीत हो आदिवासी हो मैला हो युवा हो किसान हो दिम्यांग हो भूरब हो पस्तिम हो उत्तर हो दक्षिन हो समिद्र का तट हो हमाले की कंद्राए हो हर कोने में महतमा गांदी का जो सपना था आखरी इनसान की चिंता करने का महतमा गांदी ची जो अकांच छाती अंतिम छोड़ पर बैटे हुई वेक्षि को समर्थ बनाने की मैंने अपने आपको उसके लिए समर्थिक गिया और उन आठ साल का नतीज़ा और आज हाजी के इतने दसकों का अनुभाव आज पतरतर साल के बाद जबहां अमरित काल की और कदम रख रहे हैं अमरित काल की ये पहली प्रभात है तब मैं एक ऐसे सामर्थ को देख रहा हूँ और जिससे मैं गर्व से भर जाता हूँ देश वाचियों मैं आज देश का सबसे बड़ा सवभागे देख रहा हूँ कि भारत का जन्मन आकांशी जन्मन है एस्प्रेस्टल सुसाइटी किसी भी देश की बहुत बड़ी अमानत होती है और हमें गर्व है कि आज हिंदुस्तान के हर कौने में हर समाज के हर वर्ग में हर तबके में आकांशाएं उफान पर है देश का हर नागरी चीजे बदलना चाहता है बदलते देखना चाहता है लेकिन इंतजार करने को तयार नहीं है अपनी आखों के सामने देखना चाहता है करकवे से जूड़ करके करना चाहता है वो गती चाहता है वो प्रगती चाहता है 35 साल में संज्वे हुए सारे सप्रे अपने ही आखों के सामने पूरा करने के लिए वो लालाइत है उत्साहित है उतावला भी है कुछ लोगों को इसके कांसंकट हो सकता है क्योंकि जब एस्प्रेशनल सुसाइकी होती है तब सरकारों को भी तलवार की धार पे चलना पड़ता है सरकारों को भी समय के साथ दोड़ना पड़ता है और मुझे विश्वास है जाए केंद्र सरकार हो राज्य सरकार हो अस्तानिय स्वराज के संस्ताय हो किसी भी प्रकार के इस्प्रेशनल सुसाइटी को एड्रेस करना पड़ेगा उनकी आकांग ठाओं के लिए हम ज़्यादा इंतजार नहीं कर सकते है हमारे इस एस्प्रेशनल सुसाइटी ने लम्मे अरसे तक इंतजार किया है लेकिन अब वो अपनी आने वाली पिड़ी को इंतजार में जीने के लिए मजबूर करने को तैयार नहीं है और इसलिए कि अमरित काल का पहली प्रभाद हमें इस एस्प्रेशनल सुसाइटी की आकांग ठाओं को पुरा करने के लिए एक बहुत बड़ा सुना रहा आउसर देखर क्या आई है मेरे प्यारे देश वास्यों हमने पिछले दिनों देखा है एक दोर ताकत का हमने अनुभव किया है और वो है भारत में एक सामुई चेतना का पुनर जागरण हुआ है एक सामुई चेतना का पुनर जागरण आजहादी के इतने संगर्ष मैसेज अम्रत था वो अब संज्वया जा रहा है संकलित हो रहा है संकल्प में परिवर्तित हो रहा है पुर्षाद की प्राकास सा जुड रही है और सिद्धी का मार नजर आ रहा है यह चेतना मैं समझता हूँ कि चेतना का जागरण यह पुनर जागरण यह हमारी सबसे बड़ी अमानत है और यह पुनर जागरण देखिए तस अगस्तक लोगों को पता तक नहीं होगा शायद कि देश के भीतर कौन सी ताकत है लेकर फिछले तीन दिन से इस प्रकर से तृमगे जण्डे को लेकर के तिर्गा की यात्रा लेकर के दस्चेस दश चल पड़ा है बड़े बड़े सोशल साइंस के एक्पर्ट्स यह भी शायद कलपना नहीं कर सकता है कि मेरे भीतर के अंदर कितने मेरे देश के भीतर कितना बड़ा सामर्द हैं एक तिरंगे जंडे ने दिखा दिया है यह पुनर चेतना पुनर जागरण का पल है है यह लोग समज नहीं पाए है जब शबर जंता कर्भ्यों के लिए हंदुस्तान का हर कोना निकल पड़ता है तब उस चेतना की अनुभूती है जब देश ताली थाली बजा करके कोरोना वारियर के साथ कंदे से कंदा मिला करके खड़ा हो जाता है तब चेतना की अनुभूती होती है जब दिया जला करके कोरोना वारियर की शुप काम बना देने के लिए देश निकल पड़ता है तब उस चेतना की अनुभूती होती है दुनिया कोरोना के कालखन में वैक्सिन लेना या न लेना वैक्सिन काम का हैग नहीं है उस उल्जन में जी रहा था उस समय मेरे देश के गाउं गरीब भी 200 करोड डोज दुनिया को चौका देने वाला काम करके दिखा देते हैं यहीं चेतना है यहीं सामर्थ है इस सामर्थ ने आज देश को एक नई ताकत दी है मेरे प्यारे भाईयो बहनो 301 महत्वपून सामर्थ है मैं देख रहा हूँ जते ऐस्प्रिसनल सोसाइटी जते पुनर जांगर वैसे ही आजाजी के इतने दसकों के बाद पूरे विश्व का भारत की तरफ देखने का नजरिया बदल चुखा है विश्व भारत के तरफ गर्व से देख रहा है अपेच्छा से देख रहा है समस्याओं का समाधान भारत की दर्ती पर दुनिया खोजने लगी है दोश्व विश्व का ये बरिलाव विश्व की सोच में ये परिवर्तन 45 साल के हमारी अनुभाव यात्रा का परिणाम है हम जिस प्रकार से संकल्पों लेकर चल पड़े हैं दुनिया इसे देख रही है राधिर कर विश्व भी उमीदे लेकर के जी रहा है उमीदे फुरे करने का सामर्थ कहां पड़ा है वो उसे दिखने लगा है मैं इसे इस त्री शक्ती के रुप में देखता हूँ तीन सामर्थ के रुप में देखता हूँ और ये त्री शक्ति है एस्पिरेशन की पुनर जागरण की और विश्व की उमीदों की और इसे पुरा करने के लिए हम जानते हैं दोस्तों आज दुनिया में तुमी स्वाज जगने में मेरे देश वाक्षियों की बहुत बढ़ी भूमी का है 130 करोर देश वाजियों ने कई दसकों के नुभाव के बाद स्थीर सरकार का महत्में क्या होता है राजनीतिक स्थिर्ता का महत्में क्या होता है पुटिकल स्टैबिलिटी दुनिया में किस पकार के ताकत दिखा सकती है नीतियों में कैसा सामर्ध होता है उन नीतियों परविष्चों का कैसे भरोजा बनता है ये भारत में दिखाया है और दुनिया भी इसे समझ रही है और हम जब राजनितिक स्थिरता हो, नीतियों में गति शिलता हो, निल्ड़ों में तेजी हो, सर्व व्यापकता हो, सर्व समाज विश्रता हो, तो विकास के लिए हर कोई भागिदार बनता है, हमने सबका साथ सबका विकास का मंत रहे करके हम चले थे, लेकिन देखते ही सबका विस्वार और सबका प्रयाद से उसमें और रंग भर दिये हैं, और इसलिए हमने देखा है, हमारी सामुहिक शक्ति को, हमारे सामुहिक सामर्त को हमने देखा है, आजहती कामर्त महुत जिस प्रकारते बनाया गया, जिस प्रकारते हाज अहल जीले में, 75 अमरित सरोव बनाने का अभ्यान चल रहा है जाओं गाओं के लोग जुड रहे हैं कार सेवा कर रहे हैं अपने प्रैतों से अपने गाओं में जल सवरोच्छन के लिए बड़ा भ्यान चला रहे हैं और इसलिए भाईयों बैनों चाहे स्वच्छता का भ्यान हो चाहे गरीबों के कल्यान का काम हो देशाज पूरी शक्ति सा आगे बढ़ रहा है लेकिन भायों बैनों हम लोग आज़ादी के अमरित काल्ब है हमारी पच्चतर साल की यात्रा को उसका गवरोगान ही करते रहेंगे अपने ही पीट थप थपाते रहेंगे तो हमारे सपने कहीं दूर चले जाएंगी और इसलिए पच्चतर साल का कालगन कितना ही शांदार रहा हो कितने ही संकटों वाला रहा हो कितने ही चुनोतियों वाला रहा हो कितने ही सपने अधुरे दिखते हो उसके बावजुद्धी आज जब हम अमरित काल में प्रवेश कर रहे हैं अगले पचीस वर्स हमारे देश के लिए अकिन्त महत्व पूरा झाला उप मुट्स विए भीी आज गाल यह हमार आज पूर आडो toca है ऑर के लिए अंग पूर